मध्य प्रदेश में जनपदों में बीजेपी का दबदबा नज़र आ रहा है। बुधवार को पहले चरण में 170 जनपद पंचायतों के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के चुनाव में पार्टी ने 121 जनपदों में बीजेपी समर्थित अध्यक्ष चुने जाने का दावा किया है। तैतालीस जनपद पंचायतों में कांग्रेस और दो जनपदों में गोंडवाना गणतंत्र पार्टी समर्थित अध्यक्ष बने हैं। चार जनपदों में निर्दलीय अध्यक्ष चुने गए हैं। प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष वीडी शर्मा ने जनपदों में बीजेपी समर्थितों की जीत पर सीएम शिवराज सिंह चौहान को बधाई दी है। अध्यक्ष चुनाव में कई जगहों पर विवाद हुए, हंगामे भी हुए और प्रदर्शन भी किए गए। कई जगहों पर पुलिस ने हल्का लाठी चार्ज भी किया। इधर आगरा जनपद के अध्यक्ष के चुनाव के लिए पर्ची उठाकर फैसला किया गया। इस प्रक्रिया में भाजपा समर्थित धर्म कुंवर अध्यक्ष चुनी गई। 16 जनपद सदस्यों ने वोट डाले थे, जिनमें दो प्रत्याशियों को आठ आठ वोट मिले थे। तब रिटर्निंग अधिकारी तहसीलदार दिनेश सोनी ने आठ साल के बच्चे गोपाल से पर्ची उठवाई, जिसमें बीजेपी समर्थित धर्म कुंवर के नाम की पर्ची आई। रिटर्निंग अधिकारी ने उन्हें प्रमाण पत्र प्रदान किया। पर्ची उठवाने वाले बच्चे गोपाल को इनाम में पाँच हज़ार रुपए भी दिए गए। बुधवार को हुए चुनाव में प्रदेश के तेरह जिलों में कांग्रेस एक भी अध्यक्ष नहीं बना पाई। इसमें राजधानी भोपाल के अलावा इंदौर, रायसेन, बड़वानी, ग्वालियर, अशोकनगर, सतना, झाबुआ, बुरहानपुर, नर्मदापुरम, दमोह, अलीराजपुर और कटनी शामिल हैं। इन सभी में बीजेपी समर्थक अध्यक्ष बने हैं। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि जनपद पंचायतों में बीजेपी को अपार सफलता मिली है। अब हमारा गाँव में इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने का फोकस रहेगा। सड़क, स्कूल, आंगनवाड़ी व बाजारों का विकास किया जाएगा। जिन गाँवों के टोले मजरे सड़कों से छूट गए हैं, उन्हें प्रमुख सड़कों से जोड़ने के लिए अभियान चलेगा। जनपद पंचायतों के अध्यक्ष के चुनाव के परिणाम आने के बाद भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कहा कि जनपदों के चुनाव में भाजपा को शानदार सफलता मिली है। कई ज़िले ऐसे हैं जहाँ कांग्रेस का एक भी जनपद में अध्यक्ष नहीं बना है। उन्होंने कहा कि भाजपा कभी सत्ता का दुरुपयोग नहीं करती। उज्जैन में चार जनपद सदस्यों को वोट डालने से रोककर परिणाम घोषित कर दिया गया। मतदाताओं के साथ अन्याय की गंभीरता से जाँच होनी चाहिए। इस खबर में इतना ही। ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।